दीपिका चिखलिया हिंदी सिनेमा का एक जाना माना नाम थी। फिर एक्ट्रेस ने 1987 में ramanandsagar के पौराणिक शो ramayana में सीता का किरदार निभाकर घर घर में मशहूर हो गई। इस शो की वजह से न केवल दीपिका चिखलिया को पॉपुलैरिटी मिली, बल्कि लोग उन्हें असल ज़िंदगी में भी सीता की तरह पूजने लगे। दीपिका के चाहने वालों को एक्ट्रेस का रील कैरेक्टर इतना भाया हुआ है कि वह दीपिका किसी और रूप में स्वीकार ही नहीं कर पाते। एक्ट्रेस के चाहने वाले उन्हें माता सीता कहकर पुकारते हैं। दीपिका सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहती हैं। वो अक्सर अपनी फ़ोटोज़ और वीडियोज़ सोशल मीडियाज़ पर शेयर करती हैं। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अनुष्का और आज के इस वीडियो में आपके साथ दीपिका चिखलिया से जुड़ी हुई अपडेट शेयर करने वाली हूं। तो आज के इस वीडियो को आप सभी लास्ट तक देखें। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें। तो दोस्तों, दीपिका ने अभी हाल ही में एक वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर किया है जिसमें वो अपने पति के साथ नजर आ रही हैं। एक्ट्रेस का ये वीडियो देखने के बाद लोगों ने सोशल मीडिया पर एक्ट्रेस को ट्रोल करना शुरू कर दिया। लोगों का ऐसा कहना है कि उन्हें इस तरीके के वीडियो सोशल मीडिया पर पोस्ट नहीं करने चाहिए क्योंकि लोग उन्हें भगवान की तरह मानते हैं। दीपिका चिखलिया ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया है जिसमें वो अपने पति हेमंत टोपीवाला के साथ नजर आ रही हैं। आपको मैं बता दूं कि 22 नवंबर को दीपिका और हेमंत की शादी की सालगिरह थी। इस खास मौके पर एक्ट्रेस ने अपने पति संग रोमांटिक वीडियो शेयर किया था। इस वीडियो में दीपिका अपने पति की गोद में बैठी हुई नजर आ रही हैं। लुक की बात करें तो दीपिका ने ब्लैक कलर का टॉप पहना हुआ है और उनके बाल खुले हुए हैं। वहीं उनके पति ने भी ब्लैक कलर की टी शर्ट कैरी की हुई है। वहीं दूसरी तस्वीर में दोनों ब्लू ड्रेस में नजर आ रहे हैं। एक्ट्रेस का ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। यूजर्स के बारे में बताएं तो आप लोगों को कि दीपिका के इस वीडियो को सोशल मीडिया यूजर्स जमकर कमेंट करते नजर आ रहे हैं। एक यूजर्स ने लिखा है कि आपको ये सब शोभा नहीं देता, आपको ऐसे वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर नहीं करने चाहिए। एक यूज़र ने ऐसा लिखा है कि आप ऐसे पोज मत दो, पूरा भारत आपको भगवान मानता है। वहीं एक यूज़र ने लिखा है कि ये इनके के लिए भगवान है भाई। एक यूज़र ने लिखा है कि माता को हाथ मत लगाओ। आपको मैं बता दूं कि दीपिका चिखलिया अब तक सुन मेरी लैला, विक्रम बेताल, भगवान दादा, घर संसार, इंद्रजीत, घर का चिराग जैसी मशहूर फिल्मों में नजर आ चुकी हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे चैनल पर। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम।